क्या कुछ कहना चाहेंगे? मैं सबसे पहले तो सभी अपने समानवादी पार्टी के सांसदों को बढ़ाई देना चाहूंगी और साथ में उत्यपरदेश के सभी जनों का भी धन्यवाद देना चाहूंगी कि जहां उन्होंने एक सकारात्मर्ग राज़निती का आज सयोग करके एक भारी संख्या में लोग को संसद्र पचाने का जो काम किया है और मैं धन्यवाद देना चाहूंगी सब्सक्राइब अगर खुश नहीं होते हैं तो वह अपने प्रतिने तो अपने हसाफ से चुनते हैं अगर शुरू हो रहा है तो मैं समझती हूं कि वह जो मूल भूट जो स्विधा है लोग को हुई है और जिस तरह से बेरोजगारी चरम सीमा पे है महंगाई का जहां सवाल है जा महला के सुरक्षा का बहत बढ़ा सवाल है जहां पे आप कारेकरताओं पर तो F.A.R. लिखा रहे हैं और भाच्पा की भी जो इमेज जो बनेगी उसमें भी सुधार कहीं ना कहीं होगा। मैं सबसे पहले तो सभी अपने समानवादी पार्टी के सांसदों को बढ़ाई देना चाहूंगी और साथ में उत्यपरदेश के सभी जनों का भी धन्यवाद देना चाहूंगी कि जहां उन्होंने एक सकारात्मर्ग राज़निती का आज सयोग करके एक भारी संख्या में लोग को संसद पचाने का जो काम किया है और मैं धन्यवाद देना चाहूंगी सब्सक्राइब अगर खुश नहीं होते हैं तो वह अपने प्रतिने तो अपने हसाफ से चुनते हैं यहीं हुआ है कि कहीं नहीं लोग नाखुश थे और उन्हें अपना सांसर जो चुना है वह समाजवादी पार्टी का चुना है प्रदान मंत्री नरीमोटी शपद लेने जारे है तीसरी बार क्या कहीं है मैं समझती हूँ कि यह जो अगर तीसरा काल अगर शुरू हो रहा है तो मैं समझती हूँ कि वो जो मूल भूत जो उस विधायें लोग को हुई है और जिस तरह से बेरोजगारी चरम सीमा पर है महेंगाई का जहां सवाल है जहां महला के सुरक्ष्या का बहुत बड़ा सवाल है जहां पे आप कारकरताओं पे तो F.I.R लिखा रहे हैं लेकिन अगर लोग जो पीड़ित हैं जो प्रतारित हैं वो F.I.R लिखाएं जाते हैं तो उनकी F.I.R कहीं नहीं हो पा रही है तो इन सब जो जनता के मुद्ध कर उस पे ध्यान दिया जाएगा तो मैं समझती हूँ कि जनता को भी सुविधा और सहुलियत पहुचेगी और भाच्पा की भी जो इमेज जो बनेगी उसमें भी सुधार कहीं न कहीं होगा क्या कुछ कहना जाएगे मैं सबसे पहले तो सभी अपने समानवादी पार्टी के सांसदों को बढ़ाई देना चाहूंगी और साथ में उत्यपरदेश के सभी जनों का भी धन्यवाद देना चाहूंगी कि जहां उन्होंने एक सकारात्मर्ग राजनिती का आज सयोग करके एक भारी संख्या में लोग को संसद्र पचाने का जो काम किया है और मैं धन्यवाद देना चाहूंगी मैं अयोध्या की सीथ बहुत महात्वकूर है मैं सबस्ती हूँ वो लोगों का लोग तंत्र में लोग अगर खुश नहीं होते हैं तो वो अपने प्रतिने दोग अपने हसाफ से चुनते हैं और योध्या में भी यही हुआ है कि कहीं नहीं कहीं लोग नाखुश थे और उन्हें अपना सांसर जो चुना है वो समाजवादी पार्टी का चुना है मैं समझती हूँ कि यह जो अगर तीसरा काल अगर शुरू हो रहा है तो मैं समझती हूँ कि वो जो मूल भूत जो उस विधायं लोग को हुई है और जिस तरह से बेरोजगारी चरम सीमा पे है महिंगाई का जहां सवाल है जहां महला के सुरक्षा का बहुत बड़ा सवाल है जहां पे आप कारकरताओं पे तो एफायर लिखा रहे हैं लेकिन अगर लोग जो पीड़ित हैं जो प्रतारित हैं वो एफायर लिखवाएं जाते हैं तो इन सब जो जनता के मुद्व कर उसमे ध्यान दिया जाएगा तो मैं समझती हूँ कि जनता को भी सुविधा और सहुलियत पहुचेगी और भाजपा की भी जो इमेज जो बनेगी उसमें भी सुधार कही न कही होगा